Hey guys, welcome to five minute stock analysis video, जहां पर हम पाँच मिनट के अंदर किसी भी स्टॉक का एनालिसिस करते हैं एंड ये देखने की कोशिश करते हैं कि रिसेंट में हमको कहां ट्रेड मिल सकता है एंड उस ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ price action को यूज़ करके पूरा एनालिसिस करते हैं एंड उस ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं। सो अब यार बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो, हम आ चुके हैं Adani Transmission के डेली मंथली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। सबसे पहले हम मंथली टाइम फ्रेम का एनालिसिस करेंगे, फिर इसके छोटे टाइम फ्रेम पर देखेंगे कि रिसेंट में हमको कहाँ ट्रेड मिल सकता है। आज आप देखोगे तो काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको इसमें होती हुई नजर आई है, तो क्या इमीडिएटली हमको इसमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए, क्या सिचुएशन हो सकती है, सब कुछ हम डिटेल में जानेंगे, राइट। सबसे पहले देखो मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट लगाया, लॉन्ग टर्म ट्रेंड देखोगे तो बुलिश ट्रेंड हमेशा price ऊपर की तरफ मूव करती है एंड पिछले कुछ महीनों से देखोगे तो कंटिन्यूसली हमको ग्रीन कैंडल्स देखने को मिल रही है मंथली टाइम फ्रेम पर, यानी कि मार्केट हमेशा बुलिश है इसके अंदर, राइट। अब हम चलते हैं इसके वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर, यहाँ पर हम एनालिसिस करते हैं। रिसेंट का अगर आप सिर्फ price action अगर आप इसका समझोगे, सिंपल चीज़ देखोगे तो price हमेशा ऊपर की तरफ मूव करती जा रही है, यानी कि price एक बुलिश मोमेंटम में चल रही है। एंड रिसेंटली अगर आप देखोगे तो price अपने टॉप लेवल पर खड़ी है, राइट। यहाँ पर देख सकते हो लोअर लेवल पर नहीं खड़ी, एक टॉप लेवल पर खड़ी है, तो यहाँ से हो सकता है थोड़ा सेलिंग प्रेशर आए या फिर हो सकता है थोड़ी और ऊपर जाए price, फिर सेलिंग प्रेशर आए, फिर ऊपर जाए, राइट। कुछ इसी टाइप का चलता जा रहा है और काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको कंटिन्यूसली इसमें होती हुई नजर आ रही है, राइट। यानी कि मार्केट कंटिन्यूसली इसका बुलिश है। सो अब हम चलते हैं इसके डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। यहाँ पर अगर आप सिंपली देखोगे तो रिसेंटली वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा है एंड price भी कंटिन्यूसली अपसाइड मोमेंटम करती जा रही है। यहाँ पर देखो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपकी समझनी होगी कि देखो price में कभी कभी भी एक साथ बड़ा मोमेंटम नहीं होता है। देखो कभी जब भी price में एक बड़ी ग्रीन कैंडल होती है उसके बाद price होल्ड करती है, या फिर कभी भी एक बड़ी ग्रीन कैंडल या रेड कैंडल बनती है उसके बाद price थोड़ा अपने आप को होल्ड करती है। जैसे यहाँ पर देख सकते हो बीच में एक एक रेड कैंडल थी हाई वॉलिटिलिटी वाली, फिर नेक्स्ट डे price ने होल्ड किया। यहाँ पर देख सकते हो price में एक बिग ग्रीन एक बिग रेड कैंडल थी, उसके बाद price ने काफ़ी दिनों तक होल्ड किया। यहाँ पर यहाँ पर देखोगे तो एक रेड कैंडल थी, उसके बाद दो तीन दिन price ने होल्ड किया। यहाँ पर देख सकते हो एक रेड कैंडल, उसके बाद price ने होल्ड किया। यहाँ पर देख सकते हो price में एक बड़ी ग्रीन कैंडल, उसके बाद एक दो दिन price ने यहाँ पर छोटी कैंडल हमको देखने को मिली। तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि जब भी price में एक बड़ा मोमेंटम होता है उसके बाद price थोड़ा सा अपने आप को होल्ड करती है पर्टिकुलर लेवल पर, या फिर वहाँ से हल्का सेलिंग प्रेशर हमको देखने को मिल सकता है, राइट। यहाँ पर देख सकते हो क्या हुआ कि अभी price में एक शानदार आज ग्रीन कैंडल, एक बिग ग्रीन कैंडल देखने को मिली है। तो कल बहुत सारे रिटेलर्स हो सकता है यहाँ पर फैसिनेट होकर यहाँ पर इसमें फ्रेश बाइंग करने की कोशिश करेंगे एंड उनको लगेगा कि यहाँ से बहुत ज़्यादा मोमेंटम हमको कल ही देखने को मिलेगा। जैसे आज की बात करूँ तो ऑलमोस्ट देख सकते हो आठ परसेंट की तेज़ी हमको इसमें देखने को मिली। तो नेक्स्ट डे वो लोग सोच रहे हैं, जो भी रिटेलर्स जो ट्रेडर होते हैं वो सोचेंगे कि नेक्स्ट डे भी आठ परसेंट की तेज़ी हो जाए और उनका पैसा डबल हो जाए, ऐसा उनको लगता है, राइट। पर ऐसा होता नहीं है जनरली। अब हम चलते हैं एक बार छोटे टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो फर्स्ट आवर में हमको काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली एंड अभी अगर लास्ट आवर में देखोगे तो काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको होती हुई नजर आ रही है। नीचे में वॉल्यूम देखोगे तो डेफिनेटली वॉल्यूम इंक्रीज होता हुआ हमको नजर आया है, यानी कि डेफिनेटली मार्केट बुलिश है, यानी कि मार्केट हमेशा ऊपर की तरफ मूव करता जा रहा है। अब हमको क्या चाहिए कि price एक दो दिन यहाँ पर टॉप लेवल पे वेट करे। अगर price अपने टॉप लेवल पे एक दो दिन वेट करेगी तो उसके बाद अगेन हमको बुलिश मोमेंटम देखने को मिल सकता है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ अभी, ओके, डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगाया, देखो price कभी भी एक बड़ा मोमेंटम करती है। जैसे यहाँ पर देख सकते हो एक price ने बड़ा मोमेंटम किया, उसके बाद price ने होल्ड किया, कुछ दिन तक होल्ड किया, फिर धीरे धीरे अपसाइड मोमेंटम किया। अब यहाँ पर क्या करेगी price, यहाँ पर एक बुलिश मोमेंटम हो चुका है। अब price धीरे धीरे अपने आप को थोड़ा साइडवेज करेगी, थोड़ा नीचे की तरफ आएगी, हल्का फुल्का नीचे आएगी, फिर उसके बाद धीरे धीरे price बुलिश मोमेंटम करेगी, राइट। अब हो सकता है कल यहाँ पर बड़ी फ्रेश बाइंग आ जाए और कोई बड़ा मोमेंटम हो सकता है, डेफिनेटली हो सकता है अगर कल price का हाई ब्रेक होता है और काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है, लेकिन जनरली ऐसा नहीं होता है गाइस। मैं बोल रहा हूँ कि जनरली या ज़्यादातर टाइम ऐसी चीज़ें नहीं होती है कि यहाँ पर देखो एक बुलिश मोमेंटम तो आया, price अपने आप को थोड़ा वेट करेगी, वेट करने के बाद एक शानदार तेज़ी अगेन हमको इसमें देखने को मिल सकती है। अगर आप इसमें फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर आने दीजिए, उसके बाद फ्रेश बाइंग करना। थोड़े दिन price को यहाँ पर वेट करें या फिर थोड़ा सेलिंग प्रेशर आए, थोड़ी price नीचे आए, तब आप इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हो। अगर थोड़ा सा लंबे टाइम के लिए आप स्विंग ट्रेड लेना चाहते हो तो ठीक है। स्टॉप लॉस सिंपली आपका होना चाहिए इसी कैंडल के लो के नीचे, जो आज की कैंडल है इसके नो लो के नीचे आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। समवेयर अराउंड price वाइज बात करूँ तो 2550 के आसपास या फिर 2570 के आसपास आप अपना स्टॉप लॉस सेट कर सकते हो। एंड यहाँ से आपका टारगेट अब होना चाहिए minimum one is to two, one is to three, लेकिन ये एक से दो दिनों में नहीं होने वाला, इसको होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग सकता है। price अपने एक दो महीने भी ले सकते हैं क्योंकि price slow and steady upside momentum करती है। बीच में देख सकते हो एक मोमेंटम हुआ तो अब जनरली ऐसा नहीं होगा कि रोज़ हमका बड़ा बड़ा मोमेंटम हमको देखने को मिले, ऐसा पॉसिबल नहीं है, राइट। स्टॉप लॉस सिंपली आज की कैंडल के लो के नीचे लगा सकते हो। एंट्री price अभी आपके लिए, आप चाहो तो करंट price पे लो, बाकी मेरे हिसाब से आपको नहीं लेना चाहिए। करंट price पे आपको थोड़ा वेट करना चाहिए, थोड़ा सेलिंग प्रेशर आने दीजिए। एंड जब एक बार सेलिंग प्रेशर आएगा, जैसे यहाँ पर देख सकते हो कि इस टाइप का पैटर्न बनना चाहिए। देखो एक शानदार बुलिश मोमेंटम हुआ, फिर क्या हुआ, price ने कुछ दिन वेट किया, थोड़ा सेलिंग प्रेशर आया, फिर धीरे धीरे price ने अपसाइड मोमेंटम जाना स्टार्ट किया। तो जब price एक बार शानदार तेजी हुई, फिर थोड़ा थोड़ा नीचे आएगी, फिर price अगेन धीरे धीरे ऊपर जाने लगेगी, तब हम इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। फिलहाल आपको वेट करना है, इमीडिएटली आपको हाइप में आकर इतने टॉप लेवल पर फ्रेश बाइंग नहीं करनी है, वहाँ पर हो सकता है थोड़ा सेलिंग प्रेशर आए और आप लॉस में अपना नुकसान में अपना ट्रेड काटो। इससे अच्छा है कि आप वेट कर लो, थोड़ा सेलिंग प्रेशर आने दीजिए, उसके बाद आप इसमें फ्रेश बाइंग कीजिए, राइट। आई होप कि सब कुछ आपको समझ में आएगा। सो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। एंड दोस्तों आप लोगों के लिए, सिर्फ आप लोगों की डिमांड के ऊपर मैंने अपना एक Telegram Channel बनाया है, प्रीमियम Telegram Channel है। एंड उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। ये वीडियो मैंने बनाकर अपलोड किया है। इसमें मैंने बताया कि जो भी ट्रेड मैं खुद लेता हूँ, वो इंट्राडे हो गया, फ्यूचर हो गया, ऑप्शन हो गया, किसी में भी जो भी ट्रेड मैं लूँगा वो सारे ट्रेड आप लोगों के साथ मेरा एनालिसिस वहाँ पर शेयर करूँगा। एंड आप चाहो तो उस ट्रेड को ले सकते हो, अदरवाइज आप उसको अवॉइड भी कर सकते हो। और बहुत सारे प्रीमियम कंटेंट आपको वहाँ पर मिलने वाला है।
अभी सिर्फ आपके लिए फ्री ज्वाइनिंग है, आपको कोई चार्जेस वहाँ पर पे नहीं करने पड़े, बिल्कुल ही फ्री आप ज्वाइन कर सकते हो। एंड बाद में अगर आप, अभी हमारा ऑफर चल रहा है फाइव थाउजेंड मेंबर्स फ्री ज्वाइनिंग है स्टार्टिंग के, तो उसके लिए आप वो वीडियो देख लेना एक बार, ये वाला वीडियो आप देख लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, राइट। इसमें मैंने सब कुछ डिटेल में बताया। तो ज्वाइन करने से पहले एक बार आपको ये देखना है, इसको, इसको देखने के बाद आपको प्रोसेस समझ में आ जाएगी किस टाइप से ज्वाइन करना, राइट। सो गाइस यार मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे स्टॉक के साथ।